यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood Studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अक्सर देखा जाता है कि एकांत में बैठकर तो सभी परमात्मा को याद कर लेते हैं, परंतु जब कर्मयोगी बनने की बात आती है तो अक्सर देखा जाता है कि कर्म करते हमारा कब योग परमात्मा से टूटकर कर्मों में व दुनिया में लग जाता है, हमें पता भी नहीं पड़ता। इस योग के टूटने का क्या कारण है और हम निरंतर योगी कैसे बने, इन्हीं विधियों को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमेशा की तरह हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 16 अक्टूबर 75 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है संकल्प शक्ति को कंट्रोल कर सिद्धि स्वरूप बनने की युक्तियाँ। भाई साहब, परमात्मा हम सभी से कहते हैं कि सदा बाप समान निराकारी स्थिति में स्थित होते हुए इस साकार शरीर का आधार लेकर इस कर्म क्षेत्र पर कर्मयोगी बनकर हर कर्म करते हो, जबकि नाम ही है कर्मयोगी, ये नाम ही सिद्ध करता है कि योगी हैं, अर्थात निराकारी आत्मिक स्वरूप में स्थित होकर कर्म करने वाले हैं। कर्म के बिना तो एक सेकंड भी रह नहीं सकते।
परमात्मा हम सबको कर्म के बीच में योग निरंतर लगा रहे हैं, उसकी बहुत अच्छी विधि बता रहे हैं। जैसे परमात्मा का अवतरण होता है तो निराकार पिता इस साकार शरीर में अवतरित होते हैं, प्रवेश करते हैं। ऐसे ही जब हम ये अभ्यास करते हैं कि मैं आत्मा निराकार हूँ और मैंने इस शरीर का आधार लिया है, तो शरीर का आधार लिया, ये कर्म इंद्रियाँ हमें मिली। कर्म इंद्रियाँ जो मिली हैं कर्म क्षेत्र पर, ये कर्म के बिना नहीं रह सकती। अगर कोई कहता है कि मैं कर्म संन्यासी हूँ, तो परमात्मा कहते हैं कर्म संन्यास नहीं होता, क्योंकि कर्म के बिना तो एक सेकंड भी हम नहीं रह सकते। आत्मा जब इस शरीर के अंदर आई तो सांस ले रही है, देख रही है, बोल रही है, कर्मेंद्रियों के आधार लेकर के कुछ न कुछ कर रही है, चल रही है, फिर रही है, हाथ हिला रही है, तो ये भी तो एक कर्म है। केवल भोजन न बनाना उसको कर्म संन्यास कहते हैं। वास्तव में परमात्मा कहते हैं कोई भी कर्म के बिना आत्मा नहीं रह सकती, लेकिन कर्म करते हुए ये स्मृति रहे कि मैं इससे अलग एक आत्मा हूँ जो इन कर्मेंद्रियों का आधार लेकर के कर्म कर रही हूँ और परमात्मा ने मुझे इस कर्म क्षेत्र पर भेजा है, तो ये स्मृति हमें कर्मयोगी बना देगी।
बिल्कुल, अक्सर इंसान सोचता है कि कोई नौकरी ना करना, कोई काम नहीं करना या खाना नहीं बनाना, इसी को ही सन्यासीपन कहते हैं।
वास्तव में कर्म संन्यास नहीं है, वो संन्यास हो सकता है लेकिन कर्म का संन्यास तो हो ही नहीं सकता।
जी। जी।
हम भोजन करेंगे तो नींद करेंगे भी तो कर्म है।
हम्म।
तो इस शरीर के द्वारा कोई भी कर्म, जब आत्मा इस शरीर में है तो कुछ न कुछ कर्म करेगी, कर्म क्षेत्र पर है वो। देखना, सोना, उठना, बैठना, बोलना, खाना, ये सब कर्म है। लेकिन इस कर्म में परमात्मा की याद समा जाए, उनकी स्मृति में रह करके कर्म किया जाए तो कर्म श्रेष्ठ हो जाएगा और कर्म योगी हम कहलाएंगे।
हम्म। और इसीलिए परमात्मा हमसे कहते हैं कि कर्मेंद्रियों का आधार लेने का अर्थ ही है निरंतर कर्म करना। तो जैसे कर्म के बिना रह नहीं सकते, वैसे ही याद अर्थात योग के बिना भी एक सेकंड रह नहीं सकते। इसलिए कर्म के साथ योगी नाम भी साथ साथ ही है।
कर्मेंद्रियां मिली हैं कर्म करने के लिए। आत्मा जब शरीर में है तो कर्म चल रहे हैं। ऐसे ही जब ये स्मृति रहती है कि मैं आत्मा हूँ, तो बुद्धि का काम है परमात्मा की याद में रहना। किसी न किसी की याद तो हमेशा बनी ही रहती है। जैसे कर्म इंद्रियां अपना कर्म निरंतर कर रही हैं, ऐसे ही बुद्धि के द्वारा कहीं न कहीं आत्मा भ्रमण करती है, किसी न किसी स्मृति में रहती है। लेकिन परमात्मा के साथ बुद्धि जुट जाए, यथार्थ योग, कर्म योग तभी हो सकता है जब बुद्धि योग परमात्मा के साथ जुटा हुआ हो।
जी।
योग है बुद्धि का और कर्म है कर्मेंद्रियों से। तो परमात्मा चाहते हैं कि मेरे बच्चे कर्मेंद्रियों से कर्म करें और जैसे कर्म निरंतर हो रहा है ऐसे ही याद भी निरंतर हो जाए, अंतर न पड़े तो ये कर्म कभी विकर्म नहीं बनेंगे, कर्म कभी गलत नहीं होंगे, क्योंकि परमात्मा की शक्तियाँ इसके साथ काम करेंगी। तो इसलिए हम कर्मयोगी बन करके कर्म करें ताकि कर्म विकर्म न बने।
जी। वैसा परमात्मा हमसे कहते हैं कि इन कर्मेंद्रियों का आदि अनादि अपना अपना कार्य है। हाथ को हिलाने व पाँव को चलाने में कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती। उसी प्रमाण ब्राह्मण जीवन का तथा इस संगम युगी जीवन में बुद्धि का निजी कार्य व जन्म का कार्य याद है।
जो जीवन का निजी कार्य होता है वह नेचुरल और सहज ही होता है। तो क्या ऐसे अपने को सहज कर्मयोगी अनुभव करते हो या यह मुश्किल लगता है?
मुश्किल तभी लगता है जैसे कोई शरीर में डिफेक्ट आ जाए, कहीं ब्लड का सर्कुलेशन न चल रहा हो बराबर, तो हाथ उठाने में भी दिक्कत होती है, चलने में भी दिक्कत होती है।
जी।
जरा भी कहीं कोई डिफेक्ट हो गया, कोई बीमारी आ गई, तो उसके बाद मेहनत का अनुभव होता है। वैसे इसका अनादि और नेचुरल कर्म है, हाथ का हिलना, पैरों का चलना, शरीर से हर कर्म होते रहते हैं, लेकिन अगर कोई डिफेक्ट आ गई तो मेहनत है। परमात्मा कहते हैं ऐसे ही संगम योगी ब्राह्मण आत्माएं जिनको परमात्मा द्वारा अलौकिक जन्म मिला, जिनकी इतनी ऊंची पालना हो रही है, इतनी अच्छी पढ़ाई मिल रही है, अगर उन्हें भी परमात्मा की याद निरंतर नहीं रहती तो उसके कोई कारण होंगे।
जी।
सहज योग क्यों नहीं लग रहा है, योग में मेहनत क्यों है? जरूर कहीं ना कहीं कोई डिफेक्ट है, उसको बहुत महीनता से चेक करना पड़े।
हम्म।
जैसे कोई भी सूक्ष्म नस अगर ब्लॉक हो जाए, कोई एक गांठ बन जाए, तो ब्लड सर्कुलेशन नहीं आता, अपने आप वो शरीर का अंग डिफेक्टेड हो जाता है, यूज नहीं कर पाते, मेहनत लगती।
जी।
ऐसे ही योग हमारा सहज हो जाए, निरंतर हो जाए, नहीं है तो उसकी चेकिंग करनी चाहिए, नहीं तो सहज योग है, परमात्मा हमारे पिता हैं, उनके द्वारा हमारे को पालना मिल रही है, पढ़ाई मिल रही है, ये इतना ऊंचा श्रेष्ठ जीवन है, उनके सिवाय मेरा और है कौन।
जी। हम्म।
तो जब ये स्मृति रहती है तो याद सहज हो जाती है और निरंतर हो जाती है, मेहनत नहीं लगती।
हम्म। बिल्कुल, और इसलिए परमात्मा कहते हैं कि अपना कार्य कभी भी मुश्किल नहीं लगता है, दूसरे का मुश्किल लगता है। ये तो कल्प कल्प का अपना कार्य है, फिर भी यदि मुश्किल लगता है, अर्थात निरंतर कर्मयोगी स्थिति अनुभव नहीं होती है, तो इसका कारण क्या है? परमात्मा में कारण बताते हैं कि अगर योग नहीं लगता तो अवश्य ही इंद्रियों द्वारा अल्पकाल के सुख प्राप्त करने वाले और सदाकाल की प्राप्ति से वंचित कराने वाले कोई ना कोई भोग भोगने में लगे हुए हैं, इसलिए अपने निजी कार्य को भूले हुए हैं।
कर्मेंद्रियों के कई रस हैं और वो उस रसना के अंदर अगर आत्मा फंसी हुई है, देखने में, बोलने में, सुनने में, खाने में, कोई भी भोग अगर वो भोग रही है, आकर्षण में आत्माएं फंसी हुई हैं, देहमान में आई और देह के कर्मेंद्रियों के रसों में वो लुप्त हो गई, और वो लिप्त हुई आत्माएं परमात्मा के साथ कनेक्ट हो जाएं तो परमात्मा कहता है जब भोग भोग ना भोग रहे हैं तो उनका योग नहीं लग सकता।
कारण यही है कि हम अपने आप को आत्मा निश्चय करके इस देहभान से डिटैच नहीं होते। कोई ना कोई कर्म इंद्री का रस देखने का, सुनने का, बोलने का, खाने का आत्मा को आकर्षित कर रहा है। ये जैसे वो कोई रसों को भोग रहा है, सुख को कोई भोग रहा है, तो भोगी कभी योगी नहीं बन सकता।
जी। जी।
इसलिए परमात्मा कहते हैं योग न लगने का कारण कहीं ना कहीं कोई ना कोई आकर्षण है, कोई ना कोई भोग में आत्मा फंसी हुई है।
और इसका एग्जाम्पल परमात्मा देते हैं कि जैसे आजकल के संपत्ति वाले व कलयुगी राजा जब भोग विलास में व्यस्त हो जाते हैं तो अपना निजी कार्य राज्य करना व अपना अधिकार भूल जाते हैं। ऐसे ही आत्मा भी भोग भोगने में व्यस्त होने के कारण योग भूल जाती है, अर्थात अपना अधिकार भूल जाती है। जब तक अल्पकाल के भोग भोगने में मस्त हैं तो जहाँ भोग है वहाँ योग नहीं, इसी कारण मुश्किल लगता है।
परमात्मा एक बहुत सुंदर ये मिसाल दे रहे हैं कि जैसे कोई संपत्ति वाला भोग विलास के अंदर व्यस्त हो, अपने कर्तव्य को भूल जाएगा। राजाएं अपने कर्तव्य को भूल गए, इसलिए उनकी राजा ही चले गई।
जी।
आप आत्मा अगर कर्मेंद्रियों के वश हो गई, किसी न किसी भोगना को भोगने में व्यस्त हो गई, तो आपके जो कार्य हैं निजी, उनसे आप वंचित हो जाएंगे। और आपका जो असली कार्य है परमात्मा की याद में रहना, जो अनादि कार्य है, उसकी याद बनी रहे, उससे हमारा कनेक्शन जुटा रहे, वो टूट जाएगा।
हम्म।
कहीं ना कहीं आप किसी न किसी कर्म इंद्रिय के अधीन है, तो अधीनता समाप्त हो जाए।
जी।
इसलिए कर्मयोगी आत्माएं कोई भी भोगना के अधीन नहीं होती।
बिल्कुल भाई साहब, और आजकल देखते हैं कि वर्तमान समय दुनिया में भी देखें कि बच्चे अक्सर मोबाइल में, सोशल मीडिया में और अलग-अलग तरह के टीवी के अलग-अलग फॉर्म्स निकल आए हैं।
कलयुग के अंदर तो बहुत सारे आकर्षण हैं।
जी।
अगर उस आकर्षणों में हम चले गए, इस जीवन के अंदर, योगी जीवन के अंदर कोई भी आत्मा अगर इन आकर्षणों की तरफ आकर्षित हो गई, माया का पॉम्प है, सारी दुनिया के अंदर आकर्षण बढ़ते जा रहे हैं, कोई भी रस के अंदर हम चले गए तो योग टूट जाएगा, सहज योगी जीवन नहीं बन सकते।
जी। हम्म। परमात्मा कहते हैं कि वर्तमान समय माया ब्राह्मण बच्चों की बुद्धि पर ही पहला वार करती है। पहले बुद्धि का कनेक्शन तोड़ देती है। जैसे जब कोई दुश्मन वार करता है तो पहले टेलीविज़न, रेडियो आदि के कनेक्शन तोड़ देते हैं, लाइट और पानी का कनेक्शन तोड़ देते हैं, फिर वार करते हैं। ऐसे ही माया भी पहले बुद्धि का कनेक्शन तोड़ देती है, जिससे लाइट माइट शक्तियाँ और ज्ञान का संग ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है, अर्थात मूर्छित बना देती है, अर्थात स्वयं के स्वरूप की स्मृति से वंचित कर देती है, वह बेहोश कर देती है। उसके लिए सदैव बुद्धि पर अटेंशन का पहरा चाहिए।
तभी निरंतर कर्मयोगी सहज बन पाएंगे।
और माया ऐसे जब अकेला बना देगी, सब प्रकार के जो साधन है उनसे आप दूर बढ़ जाएंगे, अच्छे संग से, पढ़ाई से, परमात्मा से जब बुद्धि योग कट जाएगा तब माया अपना बना करके विकारी बना देगी।
जी।
इसलिए बहुत ध्यान देना, सुबह से रात तक की जो हमारी दिनचर्या बनी हुई है, जो हमारी सेफ्टी के साधन हैं, उन साधनों को त्यागना नहीं, तब योग पर निरंतर होगा और माया के किसी भी वार से हम सेफ रह सकते हैं।
परमात्मा हमसे कहते हैं कि ऐसा अभ्यास करो जो जहाँ बुद्धि को लगाना चाहे वहाँ स्थित हो जाए। संकल्प किया और स्थित हुआ। यह रूहानी ड्रिल सदैव बुद्धि द्वारा करते रहो। अभी-अभी परमधाम निवासी, अभी-अभी सूक्ष्म अव्यक्त फरिश्ता बन जाएं और अभी-अभी साकार कर्मेंद्रियों का आधार लेकर कर्मयोगी बन जाएं। इसको कहा जाता है संकल्प शक्ति को कंट्रोल करना।
संकल्प शक्ति पर जितना हमारा कंट्रोल होगा उतना ही संकल्प से हम यात्रा कर सकते हैं। इसको हम कहते हैं रूहानी ड्रिल। जैसे एक्सरसाइज करते हैं तो हाथ पैर ऊपर नीचे करते हैं, ऐसे ही ये रूहानी ड्रिल करने से आत्मा कभी अनुभव करती है मैं इस आकार शरीर के अंदर इस भ्रकुटी के बीच विराजमान एक चैतन्य शक्ति इस शरीर से अलग हूँ। फिर साकारी स्थिति के बाद वो आकारी दुनिया का अनुभव करने लगती, सूक्ष्म वतन में पहुंचती बुद्धि योग से। आत्मा कभी शरीर छोड़ करके यहाँ से वहाँ नहीं जाती, लेकिन ये जो बुद्धि की तार है, मर्ज और इमर्ज, ये साकार दुनिया की बातें, साकार दुनिया का ये स्वरूप मर्ज हो जाता है और सूक्ष्म वतन के वो दृश्य इमर्ज होने लगते हैं। अव्यक्त फरिश्ते के रूप में, लाइट के रूप में बाबा के सामने जैसे हम पहुंच गए, बुद्धि बल से हम सूक्ष्म वतन का अनुभव कर सकते, फिर बुद्धि बल से ही हम निराकारी दुनिया का, परमधाम का अनुभव कर सकते हैं। तो ये ड्रिल हमारी निरंतर चलती रहे। इसके लिए अपने संकल्पों पर फुल कंट्रोल चाहिए। अगर संकल्प इधर उधर भटक रहे हैं, उनको बहुत अच्छा चिंतन नहीं दिया हुआ है, उन पर हमारा ध्यान नहीं है, तो हम इन तीनों लोकों की यात्रा नहीं कर सकते। इसके लिए हमें बहुत अभ्यास करना है, जिस अभ्यास से हम साकारी, आकारी, निराकारी वतन में जाकर के सहज और निरंतर योगी बन सकते हैं।
परमात्मा हमसे कहते हैं कि संकल्प को रचना कहेंगे और आप उसके रचयिता हो।
जितना समय जो संकल्प चाहिए उतना ही समय वह चले। जहाँ बुद्धि लगाना चाहे वहाँ ही लगे। इसको कहा जाता है अधिकारी। यह प्रैक्टिस अभी कम है, इसलिए यह अभ्यास करो, अपने आप ही अपना प्रोग्राम बनाओ और अपने आप को चेक करो कि जितना समय निश्चित किया क्या उतना ही समय वह स्टेज रही।
कुछ समय निकालना पड़ेगा इसके लिए, एक घंटा, दो घंटा, चौबीस घंटे के अंदर देखना चाहिए कि इस समय मान लो आज हम सवेरे सवेरे चार से पौने पाँच बजे योग करते हैं, मन की स्थिति कितना हमारे कंट्रोल में है। जितना समय हम चाहें सूक्ष्म वतन का अनुभव कर सकते हैं, दस मिनट पाँच मिनट उस निराकारी स्थिति में रह सकते हैं। बुद्धि इधर जा रही उधर जा रही भटक रही है या एकाग्रचित हो गई, तो जब हम इसको प्रैक्टिस को बढ़ाएंगे, समय अनुसार ध्यान देना पड़ेगा, समय निकालना पड़ेगा। कई लोग सेवाओं में इतना अधिक व्यस्त हो गए हैं जो अपने लिए उनके पास समय नहीं है, और जब तक मन और बुद्धि पर किसी ने पहरा नहीं दिया, अटेंशन नहीं रखा, तब तक वो विकर्मों से फ्री नहीं रह सकता। कोई ना कोई कर्म उसके गलत हो जाएंगे। इसलिए परमात्मा हम सबको कहते हैं इसके लिए समय दो, प्रैक्टिस करो और प्रैक्टिस करते करते कर्म इंद्रिय जीत विक्रमाजीत बन जाओ। तो वो संपूर्ण स्टेज को प्राप्त करने के लिए हम सबको इस प्रकार के अभ्यास की ज़रूरत है।
जी। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा बताते हैं कि हठ योगी अपनी किसी कर्मेंद्रिय को, कोई टांग को या बाह को एकाग्र करने के लिए कोई टाइम निश्चित करते हैं कि इतना समय एक टांग व एक हाथ नीचे करेंगे व ऊपर करेंगे, सिर नीचे करेंगे अथवा ऊपर करेंगे। लेकिन यह रॉन्ग कॉपी की है। परमात्मा ने सिखाया है बुद्धि में एक संकल्प धारण करके बैठो, उसकी उल्टी कॉपी कर एक टांग ऊपर कर लेते हैं।
वास्तव में ये दृश्य कभी कुंभ मेले में या ऐसे जब धार्मिक मेले लगते हैं तो देखने को बहुत मिलते हैं। बहुत सारे ऐसे सन्यासी जो हठ योग किए हुए होते हैं, घंटों एक टांग पर खड़े रहते हैं, कोई एक पैर ऊपर करके खड़े रहते हैं, कोई पानी के अंदर खड़े हो जाते हैं, कोई सिर को नीचे करके पैर ऊपर कर लेते हैं। तो ये हठ योगियों के दृश्य हैं। परमात्मा ने ये सिखाया नहीं, लेकिन वो हठ योग से भी सिद्धि प्राप्त कर लेते हैं।
जी।
परमात्मा हम सबको कहते हैं, परमात्मा ने जो आप बच्चों को सिखाया कि बुद्धि में जो संकल्प चले वो कंटिन्यू वही एक संकल्प में स्थित हो जाओ, एकाग्र कर लो। एक टांग पर खड़े होने की बात नहीं है, लेकिन एक संकल्प में स्थित हो जाओ।
संकल्प दूसरे न चलें। अब इसके लिए बहुत प्रैक्टिस चाहिए। शरीर को तो रोका जा सकता है, उसके लिए भी उन्होंने अभ्यास किया है। इस अभ्यास के लिए समय नहीं दे रहे हैं। कहते हैं क्या करूं, क्योंकि इतना ज्ञान की कमी, समझ की कमी है कि परमात्मा हम सबको क्या बनाना चाहता है। जिसने आत्मिक स्थिति का अच्छा अभ्यास कर लिया वो मन और बुद्धि पर बहुत अच्छा कंट्रोल कर सकता है। जितना समय चाहे बुद्धि में वही संकल्प चले। उसके लिए हमें बहुत अच्छा अभ्यास चाहिए, अच्छी स्टडी चाहिए, अच्छा संग चाहिए।
जी।
भोजन का, ये जो हम भोजन कर रहे हैं, माना जो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, ये बुद्धि का भोजन है। अगर यही व्यर्थ है, यही नेगेटिव बातें चल रही हैं, सुन रहे हैं, ऐसे संग में बैठे हुए हैं और हम कहें हम परमात्मा की याद में हम एक घंटा एकाग्र हो जाएंगे, तो जो सुना है, जो बोला है, जो किया है, उसका प्रभाव पड़ता और उस प्रभाव के कारण बुद्धि भटक जाती है।
बिल्कुल।
अब उसके लिए हम सबको वैराग्य की ज़रूरत है। जब इन सब बातों से वैराग्य आएगा तब आत्मा एक रस एक टिक स्थिति में स्थित हो सकेगी, सहज हो जाएगा।
जी।
नहीं तो बहुत मेहनत है।
और वैसे भी परमात्मा के इंस्ट्रक्शंस जो हैं, डायरेक्शंस जो हैं, वो आत्मा के लिए है, देह के लिए नहीं है। परंतु हठ योगी ने उनको देह के लिए बना दिया और इसीलिए वो एक टांग पर खड़े हो गए। इसी का एक और एग्जाम्पल परमात्मा देते हैं कि वैसा परमात्मा कहते हैं कि जैसे स्थूल कार्य व सेवा में विचारों का मेल करते हो, अर्थात सब एक विचार वाले हो जाते हो, तभी कार्य सफल होता है। ऐसे ही संगठन रूप में सब एक संकल्प स्वरूप हो जाएं, बीज रूप स्मृति चाहें व स्थिति चाहें तो सब बीज रूप में स्थित हो जाएं। ऐसे जब एक स्मृति स्वरूप हो जाएंगे तब हर संकल्प की सिद्धि अनुभव करेंगे व सिद्धि स्वरूप हो जाएंगे।
परमात्मा हम सबको बहुत अच्छी प्रैक्टिस कराते हैं। मान लो आज कहीं दस का पंद्रह का संगठन है, संकल्प दिया जाए, जो उसके ड्रिल टीचर हैं, जो योग करा रहे हैं, वो संकल्प दें कि अभी हम दस मिनट के लिए उस बीज रूप स्थिति में स्थित होकर के बैठेंगे। और पंद्रह ही एक जैसे योगी अगर एक संकल्प में स्थित हो जाए, कितना अच्छा एक वायुमंडल बनेगा, कितनी दूर दूर तक वो वाइब्रेशन जाएंगे। एक संकल्प में चलो बीस मिनट बैठो, पंद्रह मिनट बैठो, नहीं घंटा बैठ सकते, लेकिन जितना समय बैठना वो एक संकल्प में बैठना है। हम अभ्यास करते हैं, यहाँ करवाते हैं, पंद्रह मिनट हम बीज रूप स्टेज में बैठेंगे, पंद्रह मिनट हम सूक्ष्म वतन की स्टेज में फरिश्ता स्थिति में स्थित होंगे। पंद्रह मिनट हम इस साकार की दुनिया में फरिश्ते के रूप में साकार में जैसे हम सेवा के लिए आए हैं। इस प्रकार की अगर हम ग्रुप में प्रैक्टिस करें, दस पंद्रह भाई बहनें मिल करके, तो बहुत अच्छा परिवर्तन दिखाई देगा और हमारे संकल्प सिद्ध होने लगेंगे। संगठन की एकाग्र शक्ति से कई प्रकार के विघ्न खत्म हो जाएंगे। कहीं पर भी कोई योग के प्रयोग करने हैं, इस प्रकार के अगर प्रयोग करेंगे तो सफलता मिलेगी। तो परमात्मा हम सबको संगठित रूप में एक संकल्प में स्थित होने की प्रेरणा दे रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल भाई साहब, आज हमने बहुत ही गहराई से समझा कि कैसे हम अपनी कर्म योगी स्थिति बना सकते हैं, कैसे हम अपने हर संकल्प से सिद्धि प्राप्त कर सकते हैं। भाई साहब, इन विधियों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि निरंतर योगी बनने के लिए हमें अल्पकाल के इंद्रियों का सुख प्रदान करने वाले साधनों से स्वयं को दूर रखना है। परमात्मा ने बताया कि यदि हम कर्मयोगी बनना चाहते हैं तो उसके लिए हमें अपनी बुद्धि पर पूरा अटेंशन रखना है और रूहानी ड्रिल करते रहना है। और यदि हम वायुमंडल को पावरफुल बनाना चाहते हैं तो हमें संगठित रूप में स्मृति स्वरूप रहने का अभ्यास करना है। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा Email आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और Avyakt vaani के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, कर्मयोगी शब्द का अर्थ, जैसे कर्म के बिना रह नहीं सकते, वैसे ही याद अर्थात योग के बिना भी एक सेकंड रह नहीं सकते। बाप समान निराकारी स्थिति में स्थित हो, इस साकार शरीर का आधार ले कर्म क्षेत्र पर कर्मयोगी बनकर हर कर्म करना। योग नहीं लगने का कारण, जहां भोग है वहां योग नहीं।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood Studio से संपर्क करें।